पिछले साल पुल्वामा में आतंक्यों से लोहा लेती हुए मेजर विपूती शंकर ढोंडियार शहीद हो गए थे तब उनकी पत्नी निकिता कॉल के साथ उनकी आखरी मुलाकात ने सभी की आखें नम करती थी शादी के दस महीने बाद ही पती को खोने पर निकिता ने भी सेना में जाने का मन बनाया था इसके लिए उन्होंने सारी प्रिक्षाएं और इंट्रिव्यू भी पास कर लिये हैं निकिता अब मेरिट लिस्ट के इंतजार में है पुल्वामा हमले के बाद सेना ने जैश ए महुमत के खिलाफ ओपरेशन चलाया था 18 फरवरी 2019 को पुल्वामा के पिंगलिया गाउ में आतंकियों से हुए एंकाउंटर में मेजर विभूती शंकर डोन्रियाल शहीद हो गए थे मेजर विभूती देहरादून के रहने वाले थे उनकी शादी को तब सिर्फ दस महीने हुए थे 19 सप्रेल 2018 को निकिता कोल के साथ उन्होंने साथ फेरे लिये थे पती की अंतिम विदाई देते वक्त निकिता ने कहा था आपके जैसा पती मुझे मिला मैं बहुत सम्मानित हूँ मैं हमेशा तुमको प्यार करती रहूंगी विभू तुम्हें हमेशा जिंदा रहोगे मेजर विभूती ना सिर्फ निकिता के पती बलकि उनके बेस्ट फ्रेंड भी थे पती की शहादत के बाद निकिता ने सेना में शामिल करने की इच्छा जिताई थी निकिता कॉल ने पिछले साल नवंबर महीने में SSC का एक्जाम दिया था और अब वह अपने पती के नक्षे कदम पर चलते हुए सेना में शामिल होना चाहती है फिलाल वे मेरिट लिस्ट का इंतजार कर रही है 34 साल के मेजर विपूती डोंडियाल सेना के 55 आर आर में तैना थे वह तीन बैनों की इकलोते भाई थे मेजर विपूती को बचपन से ही सेना में शामिल होने का जनून था वह दो बार फेल भी हुए लेकिन फिर भी आखिरकार उन्हों सफलता मिले शहीद मेजर विपूती शंकर डोंडियाल के अदम्य साहस को देखते हुए उन्हें मर्नो प्रांश शोरे चक्र से समानित भी किया गया अठारा फर्वरी को ओप्रेशन शुरू हुआ तो आतंक्यों ने गोलाबारी शुरू करती टीम काने टित्व कर रहे विपूती डोंडियाल के सीने और गले में गोली लग गई थी ऐसे ही लेटेस्ट परेपाने के लिए बैल आइकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइज, शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद